रेस्टरंट में उर्फी जावेद को नहीं मिनी एंट्री तो बाद का बतंगर बना दिया उर्फी जावेद ने जिसके बाद मैलेजर को भी देडाले थम की अपने अतरंगी स्टाइल और तीखेर स्टेटमेंस की बचा से अकसर लाइम नाइट बतोरने वाली और्फी जावेद एक बार फिर खबरों की हेडलाइन्स पे चाही हुई है उनका एक तंगा हो गया है इस बारे में उन्होंने खुद इंस्टेग्राम स्टोरी में बताया है साथ ही एक वीडियो भी सामने आया है जिससे मामला कुछ और ही दिखाई दे रहा है जहाँ एक तरफ और्फी जावेद अपने कपड़े की वचह से रेस्टराण में एंट्री ना मिलने की बात कर रही है तो वही मैनेजर सीट खाली ना होने की बात करते हुए दिखाई दे रहे है दरसन उर्फी जावेद आपनी चम चमाती कार में मुवई के एक रेस्टराण पहुची वहां गेट पर खड़ी मैनेजर के पास गई जहां उनसे ये कहा गया कि सारी सीट्स फुल है बरी हुई है इस लिए उनको एंट्री नहीं मिल सकती इस बात से उर्फी जावेद गुस्से से लाद हो गई उन्होंने अकड में मैनेजर को ओर्डर देते हुई कहा कि बहुत जगह मिल जाएगी चेक करो इसके बाद मैनेजर ने उन्हें साफ शब्दों में कहा सारे सीट्स फुल है उर्फी जावेद कहती है ये गार्नेवल वार्नेवल मुझे नहीं पता जाकर बोर्डों के उर्फी जावेद आई है वैसे ही यहां मैनेजर रिक्वेस्ट करते हुए उन्हें समझाने की कोशिश करने लगा लेकिर यहां उर्फी ने एक ना सुनी वह कहती रही मेरी नाम जानते हो उर्फी जावेद हूँ मेरे निये जगह बन जाती है जाकर देखो मैनेजर बड़े ही प्यार सिंधी कहा रहे है कि मैंने कोई सीट नहीं है और यहां पर कोई सीट होता तो मैं डेफिनिटल आपको दे रहे था ऐसे न उर्फी जावेद ए पपराजी के सामने कहा कि ये कोई सीट का नातक नहीं है ये मेरे कपड़ों का नातक है इसके बाद वो चीकते हुए जोर-जोर से कहने लगी ये मुझे मेरे कपड़ों की बच्छा से बना कर रहे है ये उर्फिंग जावेद हेटर्स है ये रेस्टरॉन में मुझे इसलिए एंट्री नहीं दे रहे है क्योंकि इनको मेरे कपड़े पसंद नहीं है जबकि मैनेजर ने कहा कि मैम ऐसाब बिल्कुल नहीं है कपड़ों का कारण नहीं है आपको लग रहा है कि ये तीन लोगों की सीट घेर कर बैठ जाएगी खाना एक का ही खाएगी पेरमेंच एक का ही करेगी इसे रिकॉर्ड करो इस पर मैनेजर ने कहा कि मैम ऐसा बिल्कुल नहीं है तो यहां लगातार मैनेजर की रिक्वेस्ट करने पर भी और फ्रीजावेद ने बुरी तरीके से उसे ट्रोल करते हुए ये कह दिया कि मैं अब देखो तुफारे खिनाफ तुईट करूँगी और साथी साथ आक्शन भी लूँगी देखो अब तो इतना सब होने के बाद भी मैनेजर नहीं समझाने में नगा रहा इसके बाद आक्ट्रस ने इंस्टाग्राम पर लिखा क्या है ये ये वाकई क्या 21 भी शताबदी है मुंबई मुझे आज एक रेस्टराण में जाने से मना कर दिया गया ठीक है अगर आपको मेरे कप्रों की पसंद सही नहीं लगती आप उसे अल सहमत है लेकिन ये सही नहीं है कि आप मुझसे अलग बरताव करें यहां बुरी तरीके से उर्फी जावे देबात का बतगनर्ग बना दिया और सुर्ख्या बटोली तो इस पर आपके क्या है रियाक्शन दू लेट उस नो इन दे कमेंट सेक्शन